आप मैं हूँ आपके साथ पलवी राजपूत और उमारे खास कारिक्रफ खबर नामा में आप सभी कास्ट बागत है चले रुख कर लेते हैं आज की खास खबर का मुंबई के पूर्व पुलिस कमिशनर परमवीर सिंग के आरोपो पर बॉंबे हाई कोट ने महाराज चुके अब उन्होंने इस्तिफा दे दिया है तो महाराज चुके अनल देशमुक की खिलाफ बड़ा फैसला सुनाय हाई कोट ने अनल देशमुक के खिलाफ सी बी आई जांच का आदेश जारी किया है हाई कोट ने 15 दिन के भीतर जांच रिपोर्ट सौपने को भी कहा है परमवीर सिंग ने ग्रह मंत्री देशमुक के खिलाफ आई कोट में 100 करोल रुपे की वसूली किया चुका लगाई थी इसी याचिका पर फैसला सुनाते हुए बॉम्बे हाई कोट ने कहा कि परमवीर सिंग के आरोप गंभीर है इस मामले में F.I.R. दर्ज हो चुकी है और पुलिस जांच की जरूरत है उचने आयले ने कहा कि अनल देशमुक पर ये आरोप लगाई है इसकी जांच के लिए प अफ्तव असूली का बहुती जल्द सच सामने आ जाएगा C.B.I. जांच में एक एक करके सारी सच्चाई सामने आएगी इसके अलावा पर 90 लगा अतार ग्रह मंत्री अनल देशमुक पर निशाना साधिते रहे हैं आपको बता दे के अंटीलिया केस में मुंबई के पुलिस सचुनवाजे को 100 करोल रुपे वसूली का टार्गेट दिया था इसके साथ ही उन्होंने देशमुक पर कई अन्य आरोब भी लगाये थे तो मुंबई पुलिस के पूर्व कमिशनर परमवीर सिंग की आचिका पर सुनवाई करते हुए सुमवार को बॉंबे हाई कोट ने बड़ा फैसला सुनाया सौ करोर रुपे वसूली के आरोपों की जाच अब सीबी आई करेगी इस पैसले पर आ रहे ही प्रतिक्ष्रे आएं सुनिए आप सब्सक्राइब पुलिस आयूक इनके लेटर पर जो याचिका दाखिल हुई थी उसमें जैश्री पार्टी लेड़ुकेट इन्होंने भी जो एक केस फाइल की थी उसके ऊपर निरणय देते हुए ये पूरा मामला CBI को सवपाए माननिय उच्चे लायले ने सुपष्ट रूप से कहा है कि मामला गंभीर है और CBI 15 दिन में इसकी प्रिलिम्नरी इंक्वाइरी करे और उसके बाद उस इंक्वाइरी के फाइंडिंग्स के आधार पर अपनी आगे की कारवाई CBI करे इस प्रकार से इस प्रकार का इंडाइक्टमेंट है यह बहुत ही महत्वपूर्ण इस प्रकार का जिरने हैं और मैं ऐसा मानता हूं महाराष्टर के इतिहास का यह जो काला इतिहास है जिसमें विश्वत खोरी हट्ता खोरी इसकी स्केट स्पॉंसर घटनाए जिस प्रकार से बाहर आई है ऐसा कभी हुआ नहीं था और इसलिए किस काले इतिहास को समाप्थ करके महाराष्टर के पुलीस की स्वरणिम प्रतिमा को फिर बहाल करने के लिए यह सीबियाई इंक्वारी एक मील का पत्थर साबित होगी ऐसा मेरा मानना है बाद में आगे NCP में गया या अनिल परब के द्वारा मुख्यमंत्री कारयले में गया यह सब जानकारी बहार आईगी यह भी स्पर्ट हो गया है कि वसूली का पैसा बिटकोईन में वसूल किया जाता था याने फोरेंट ट्रांदेक्चन बेनामी कंपनिया याने मुझे विश्वास है एना ये CBI और अब ED इनकंटेक्ट और RBI को भी इन्वाल होना पड़ेगा मैं हाई कोट के निर्णई का स्वागत करता हूँ और उद्दव ठाकरे जी और शरत पौर ने जो कवर अप ऑपरेशन सुरू किया था उसको बड़ा थमाचा अब ऐसा है ना कि 2000 करोड के हिस्से तो अनील देश्वास के द्वारा NCB में भी गए होगे जैसा उद्दव ठाकरे बचाओ कर रहे हैं क्योंकि 2000 करोड से अनील पर अपके द्वारा मुख्यमंत्री कारेले में भी पैसा आया होगा वो तो बचाओ करेगी और दिन का समय है 15 दिन के अंदर उनको डिसीजन लेना है कि इसमें एफ़जिस्टर खरना है या नहीं है उनको लगता है उनको लगता है फर शार खरनहीं होगे उनको लगता है तो यह उनके और करना है प्रोचट करें पन्वाराना सनरे में आपके तो'd क्लोस Gamze पूरा ठीक से सुन नहीं पाया हूँ थोड़ी तर मैं आपको इसके बारे में जान करें देखा था कि वह ज्यादा फरक नहीं पड़ता है इन बातों का क्योंकि देखे करने में इंट्रेस्टेट हूँ उसका आसर नहीं पड़ता है तो अब आपको बता दे कि इस मसले पर भारती जंता पाठी हमलावर है रवी शंकर प्रसाद ने भी अब प्रैस वारता करते हुए कहा है कि हम चाहते हैं कि इस मामले की पूरी सही तरीके से जाच हो ये महा अगा है उन्होंने आगे कहा कि अनिल देश्मुख ने अपना इस्तिफे में लिखा है कि मैं नैतिक आधार पर इस्तिफा दे रहा हूं क्या उद्धव जी आपकी कोई नैतिकता है या नहीं उन्होंने कहा कि अगर अनिल देश्मुख नैतिक आधार पर इस्तिफा दे रही है तो पुर्वर पुलिस कमिशनर परमवीर सिंग के दुबारा लगाए गए आरोपों के बाद से महाराश्ट्र की सियासत में हल चल है मामले में जैश्री पटेल की याच्रिका पर आज बॉंबे हाई कोर्ट में सुनवाई हुई और दूसरी तरफ एंसीपी की हाई लेवल मीटिंग के बाद अनिल देश्मुख ने मंत्री पद से इस्तिफा दे दिया अनिल देश्मुक मामले को लेकर हुई एंसीपी की हाई लावल मीटिंग में शरत पवार अनिल देश्मुक अजीद पवार और सुप्रिया सुले मौझूद रही यह बैठक जैश्री पटेल की याचिका पराए हाई कोट के निर्णे के बाद आयो जित हुई इस मसले बढ़ चर्चा की शुरुआत करेंगे लेकिन उससे पहले छोड़े से ब्रेक के लिए हम या रुख रहे हैं फॉरण हाजर होंगे खबर नामा खबर से असरता राश्ट्र धर्म रात आठ बजे सर ए ए एन बी नियूस पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के किसानों की आय दोगुनी करने के संकल्प को पूरा करने के लिए मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने अनेक एतिहासिक कदम उठाए है जहां एक और किसानों से किये वादे पूरे किये वही दूसरी और किसानों को उपज का सही मुल्य सीधे उनके बैंक खातों में जा रहा है उत्तर प्रदेश सरकार ने इस वर्ष भी MSP पर केहु खरीदने की तयारी कर ली है केहु की विक्री के लिए किसान भाई खाद्य एवं रसद विभाग के बोटल पर पंजी करण करवाएं किसानों की सुविधा के लिए टोकन की व्यवस्था की गई है केहु की खरीद भारत सरकार द्वारा तैमानकों पर की जाएगी सभी किसान भाईयों के लिए विशेश निर्देश है कि वे अपने केहु को अच्छी तरह से साफ करके लाएं केहु की अच्छे से मड़ाई वा उसाई कराएं वा किसान पंखे से धूल मिट्टी को दूर करें चलने की मदद से कंकर पत्थर अलग करके केहु बिखरी के लिए क्रैकेंद्र पर लाएं किसानों के खुशहाली के लिए उत्तर प्रदेश सरकार सदैफ प्रयासरत है किसानों के साथ योगी सरकार खबर जाहे सियासत की हो या सरकार की खबर जाहे ब्रश्टा चार की हो या गुनेगार की दिन भर में क्या रहा देश चगत का हाल किस मुद्दे ने बनाई किस की सरकार रखते हैं हम सब पर नजर पहुचाते हैं हम हर खबर हम हैं ए एन बार फिर से आप सभी का अस्वागत है और आज खबर नामा में हम बात कर रहे हैं महाराश्ट्र में चल रही सियासत के बारे में इस समय महाराश्ट्र की सियासत गर्माई हुई है और अनिल देश्मुक के इस्तिफ़े के बाद इसमें और भी ज्यादा गर्माहत आ गई है रवीशंकर प्रसाद जोकी किंद्री मंत्री है आज उन्होंने प्रैसवारता की है और सिधे उद्धव सरकार पर उन्होंने हमला बोला साथ ही उन्होंने बातों बातों में उद्धव ठाक्षे के इस्तिफ़े की भी मांग कर डाली है इस मसले पर चर्श्रा के लिए इस समय दो महमान हमारे साथ लाइफ जुड़ गए हैं सबसे पहले हुंडारे साथ आपके साथ ही शुरुआत कर लेते हैं सर महराज चुकी सियासत में च्छल क्या रहा है भारती चंता पार्टी बहुत पहले से मांग कर रही थी कि आप इस्तिफा दिलवाई आनिल देश मुकौर अंतते हुआ वही उन्हें इस्तिफा देना ही पड़ा अवाज पहुंच रही है उन्डारे जी आप तक सर मेरा सवाल यह है कि आखर महराज चुकी सियासत में च्छल क्या रहा है अनिल देश मुक के इस्तिफे की मांग भारती जंता पार्टी बहुत पहले से कर रही थी और आज अन्तिते वही हुआ इस्तिफा देना ही पड़ा अनिल देश मुक को नहीं ने यह तो बिजेपी का एक चेडियंतर है हर साथ से जब से महराज के सरकार जब से स्पीर हुई है सबी से आज सलग हर बार ये सर्टा के लिए ये बुनिया नारोग करके आ रहे है और आज भी इन्होंने आहर समय हमारे सल्मान ये मुख्यमंत्री उद्धो साथ के लिए हमेशा कोई ना कोई टार्गेट करने का प्रेथ नग किया कुछना कुछना हो ज़े से ये लोग हमेशा महरास्ट्य सर्कार बरोबर नई आज लोगडाउन के तमई जन से महारास्ट्य के मुख्यमंत्री उद्धो साथ सत्था पर सबी से आज सलग पूरे महारास्ट्य की जनता जनकी अच्ची से कान चाले पर उन्तु बीजेपी वाले सत्ता के लिए बुनियाद आरोप करते रहे आज के दाइब संजय राटोर का विशे आया देश्मुक साथ का विशे है अपना इस्तिफा दिया लेकिन अभी भी श्रिफ सेन और एंसीपी के नेदा प्रवक्ता यहीं कह रही है कि यह भारती जनता पार्टी की साजूश है देखे एक बहुत पुराना गाना था और हिंदू हिदे समराख के वंशजों का इस गाने पे सही ठैर जाना सबसे जैनियत स्थिती है कि सजैनेरे जूट मत बोलों खुदा के पास जाना है ऐसा करते करते होए उद्दफ साथ को एक वरी बाला साथ स्वरगी है उनकी याद करनी चाहिए थी कि क्या विश्टे तुछे और क्या आज उद्दफ थात्रे बन गए है मैं यह जानना चाहता हूँ कि यह जो वसूली है वसूली बाबा जो है देश्मुग जी इनको कब तक ढूएगी शिव सेना कब तक ढूएगी यह 100 करोर रुपे अगर यहां से मांग रहे हैं तो पूरे महराश्टे से कितने इकठ्थे करते हैं इसका जवाब देना चाहिए नैतिक्ता के आधार पर अगर देश्मुग जी रिजाइन कर रहे हैं तो नैतिक्ता के आधार पर जो नैतिक्ता होनी चाहिए वो तो स्खेर महराश्टे में इस अगाड़ी बिगड़ी गाड़ी में है ही नहीं उसकी वज़ा बता देता हूँ जब पूरा महराश्र करोना काल से ग्रसित हो रहा है त्राहिमान त्राहिमान हो रहा है और इनकी प्रयंका चतरवेदी जो हैं वो देख रही है कि कहां और हो रहा है कहां नहीं हो रहा है पचास हजार रोज के लगबग आने लग रहे हैं विच सब्सक्राइब और ये लगे होएं देशूर साब को बचाने के लिए, मैं ये पूछना चाहता हूं कि सो करोड में आपका कितना कच था उद्दव साथ, इस सो करोड रुपे में पवाद साब का कितना कच था, इस सो करोड के अंदर कहीं कॉंग्रेसी तो पूरी चाबी नहीं यह ला रही थी और आप कट पुटली की तरह ऐसे से कर रहे थे सौ करोर की पटमारे को लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं सर आप अपनी बात पुड़ी तरीके से रखेगा जारी रखेगा क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं आपकी सेहत नहीं बनती भूख कम लगती है वज़न नहीं बढ़ता दरसल में बात खाना पीना खाना नहीं है में बात है खाया पिया लगना और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयरविदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंत्र को आपके लिवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड आपके शरीर को लगे आपकी भूख बड़े, खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बड़े, ताकत बड़े, चेहरे पर नूर आए और आप मुटे तगडे, खूब सूरत परसनेलिटी के मालिक बन जाए ये दवा पूरी तरह से आयरविदिक होती है इसका शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुश पर भाव नहीं होता लड़के, लड़कियां, दोनों इसका इस्तमाल कर सकते है और पहले पंदरा दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा सिर्फ छेसो पचास रपे की, पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठी, 011-45-45-45-45-45 पर फोन करके दवा मंगवा सकते है कर्तारपूर लांगे दा उदगाटन करके, सिक संगतानों श्री दर्बार साहिब कर्तारपूर दे खुले दर्शन दिदार करवाए चार वर्यांतों पंजाबियां दियां तार्मिक पावनामा दा ख्याल रख रही पंजाब सरकार राश्ट्र धर्म ख़बर नामा ख़बर से असर्ता ब्रेके बाद एक बाद फिर से ख़बर नामा में आप सभी का स्वागत है महराश्ट्रों के सियासत के बारे में हम बात कर रहे हैं दोनु ही महमान लगातार हमारे साथ जुड़े हुए है रमन मलिक जी हम ब्रेक पर जाने से पहले बात कर रहे थे कि 100 करोड की जो वसूली हुई थी वो किस तरीके से बाटी गई तमाम बाते आपने कहीं है लेकिन सवाल ये है कि अभी तो CBI जांच के आदेश दे दिये गए सर अभी तो जांच शुरू होगी फिर रिपोर्ट आएगी उस रिपोर्ट के आने से पहले बीजेपी ये कैसे डिसाइड कर सकती है कि वाकई में 100 करोड के वसूली की गई थी देखें ये तो एक पश्च बात है कि ये जो महाविकास घाड़ी बिगडी हुई गाड़ी जिसकी कोई नहीं लाइन ये जो चल रही है वो सिर्फ एक लालच के ऊपर तीनों जुड़े होएं इन्होंने जन्ता के साथ धोका करके सरकार बनाई है मैंडेट डिवेंदर भाई के अंतरगत इनकी सरकार चलने का था मैंडेट इनके पास डारेक नहीं था जो मैंडेट बना वो इन्होंने कहीं का इंट कहीं का रोड़ा और भान मती जो की पवार साथ हैं उनके साथ इन्होंने कुमबा जोड़ा अब बात यहाँ पर सिंपल सी यह आती है जो पूछने वाली बात है इनसे कि हर जगा हर समय कोई केस देखिए जाये वो मेट्रो का हो चाये वो सुसांथ का केस हो चाये वो अंतिल्या केस हो कोई भी केस हो ये सारा का सारा इतना घरबर जाला कैसे कदा रहे हैं इतना जो मस्तिष है ना वो उद्दार साब में नहीं है ये जो पीछे से जो कॉंग्रेस पवार साब उनको नता रहे हैं ना ये वो कहानी है मैं तो बड़े खुले मन से एक जवाब इन से चाहता हूँ कि जब बाला साब के आचरन और बाला साब की कई वी कतनियों के ऊपर आप अपने आपको सिद्ध नहीं कर पा रहें तो कम से कम कभी शीशे के सामने खड़े होके पूछिए कि क्या उस बड़ी दिवंगत आत्मा को आप कहीं से संतुष्टी दे रहे होंगे? लालत स्ता का इतना नहीं होना चाहिए. कि आप अपने पूरवजों को इस तरीके से शर्मिंदा करें. दूसरी बात आप ने जंता के साफ दोका करा हर स्टेप पे. आज भी इस करोणा काल के अंदर आप जंता के साफ दोका करें आप लोगों की तुरक्षा लोगों की समरिद्धी लोगों की विश्वस्नियता खोड़ चुके हैं जवाब ले लेते हैं हुंडारे जी से मलिक साहब वो कुछ कहना चाह रहा है बताइए हुंडारे जी वो कह रहे हैं कि क्या आपको समझ नहीं आता कि आप अपने पूरवजो को क्या आगे जाकर मुह दिखाएंगे और किस तरीके से अहालंकि बात कई अभी मलिक साहब ने कि यह उद्धव ठाक्रे में इतना दिमाग नहीं है कि वो यह गड़बर जाला कर सके इस कहानी के पीछे एंसीपी और कॉंग्रेस का हाथ बता रहे हैं वह अच्छे दंग से सरकार चला रहे हैं चला रहे हैं कि जनता भी जानती हैं तो पीजेपी वहने बे बुनियाद आरोप कर रहे हैं और बताना चाहता वह देशूप कामने खुद ओके राजी नामा दिया हैं किसिने मंगा लहीं सुप्रीम कोड के आएं आजेश के अनुसार उसके झानने खुद रहे हैं किकिसी構गा नहीं से सरकार मुक्के मंत्री त्ये तंग से सरकार रहे हैं यह ज़याद कर रहे हैं इतना को एंग समय थजरूब तब करनवे हैं चंड़िज अधयो वह कि इस तरह की बाते कर रहे हैं मलिक साहब यह आप थोड़ी ना डिसाइड करेंगे सर किसको किसके साथ गडबंदन करना है यह भी अब भारती जंता पार्टी डिसाइड करेगी क्या कि राजो में सरकार किस तरीके से बनेगी मोटी जी और दिवेंगर भाई के अज़िशता में तो नाम लादाना नीचे देश्टा की जन्ता जानती है महराज से की जन्ता वो दोका देने वाल है तो मैड़ा आपके माधियम से आपके माधियम से सीधा सवाल है कि अगर नेटिक्ता के आधार पे अनिल देश्मुक साब ने ये कहते हैं कि रेजनेशन दिया और कोई मांग नहीं रहा था तो पिछले लगवग एक महीने से जब से ये लेटर वर्म की कहानी चली है मेरे को ये समझाईए जो पूरा विपक्ष जो माराश्टर की जन्ता जो पत्रकार ये बोल रहे थे कि यहाँ एस तरा का कुकरम हो रहा है तो उसमें ये मांग नहीं थी क्या कि अनल देश्वों को रिजाइन करना चाहिए बिलकुल थी लेकिन अब जब बॉम्बे हाई कोट से ये फैसला आया है कि सीबी आई ही जांच करेगी ताब उन्हें भी लग रहा होगा कि जब आप जांच बैठी गई है तो बहतर यहीं रहेगा कि हम अपने पद को छोड़ दें इसमें गलत क्या है लूपी जेवेंदर भाई ने बार बार ये बोला है प्रस्के जबी आपके जेवेंदरी जी तो किसी का रिजाइन मांगे ने इस नाम बताईए करणा गाड़ि जानती है मुंबै की जनता जानती है मावसूली अगाड़ी मलीटी कि अपना पुराय जेवेंदरी मावसूली जानती है इस पिच्टर की सीरी जनी है भूल वाल अब हमारे मित्र है सुनिये अच्छे से मलीक जी रिजाइन दिया अमने खुद दिया है उच्चे नया लेके अज़े जैसे आये उच्छे रिजाइन दिया है उस दिन से रिजमिने से रहा है तो दिल्ली भी भागे वो उतरफास के बाद भी बाद भागें तो पशना कभी पोड़ा ने हो लेगा अच्छा सर में बात बताओ एक तो ये डिल्ली में पवार साब के घर जाके क्या सबस्टी करन दे रहे थे तो जब रिजाइन वांगा गया तो बार बार इज़ा से उदर बचने के लिए बाग रहे थे एक सीज और दूसरी सीज आपको याद करा दू आपको इसे की बात क्लियर समझ नहीं आ रही तो एक एकर के बात करते हैं कि बॉलिवूड की नहीं एक बहुत अच्छी सीजीज है बहुत कॉमेडी पिप्चर है उससा नहीं आगा गोलमाल तो यह क्रिस्टे भी गोलमाल का हुआ उसमें एक वसूली भाई था हा ना वही वसूली भाई आपकी सरकार में भी है जिसने अब रेजाइन करा तो यह जो अब लेते हैं हुंडारे जी का सर वो उद्धर ठाकरे का भी इस्तिफा मांग रहे हैं आज रवीशंकर प्रसाद ने प्राइसवारता की है उन्होंने का कि आनल देश्मुक ने जब नयतिकता के आधार पर इस्तिफा दे दिया तो उद्धर ठाकरे क्यों पीछे हैं क्या उ और जो गोल रहे हैं ना मलिक साथ कि शरत कावर जी दिल्ली में बैटेते हैं यह लोगों से मिले वो लोगों से मिले ज़को वो पूराने नेता है उनको जाने का कहीं भी आजी का रहे हैं पर अच्छे डंचे मोधी साफ भी उनके घर पे कुछी दिल साथ पहले गए गए थ इसलिए नेता लोग जानते हैं इसलिए चरात पौर जी और हमारे मुख्य हर मंतरी पर यह आरोभ करना जलत है और हमारे मुख्य मंतरी यह सरकार अच्छे चंचे चला रहे हैं पहले बताओ आप शिक्साना के प्रवक्ता हैं यह एंचीप के? ख़बर नामा ख़बर से असरता ख़बर चाहे सियासत की हो या सरकार की ख़बर चाहे ब्रश्टा चार की हो या गुनेगार की दिन भर में क्या रहा देश चगत का हाल किस मुद्दे ने बनाई किस की सरकार रखते हैं हम सब पर नज़र क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं आपकी सेहत नहीं बनती भूख कम लगती है वजन नहीं बढ़ता दरसल में बात खाना पीना खाना नहीं है में बात है खाया पिया लगना और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयरविदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंतर को आपके लिवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड आपके शरीर को लगे आपकी भूख बड़े, खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बड़े, ताकत बड़े, चेहरे पर नूर आए और आप मुटे तगडे, खूब सूरत परसनेलिटी के मालिक बन जाए ये दवा पूरी तरह से आयरविदिक होती है इसका शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुश पर भाव नहीं होता लड़के, लड़कियां, दोनों इसका इस्तिमाल कर सकते है और पहले पंदरा दिन के अंदर ही आपको इसका असर मेहसूस हो जाएगा सिर्फ छेसो पचास रुपे की पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे, 011-45-45-45-45-45 पर फोन करके दवा मंगवा सकते है सरकारी हस्पताला विच मुख्त करोना वैक्सिन, करोना बिमारी तों हार पंजाबी नू बचाउन ले वचन बद पंजाब सरकार नामा खबर से असरता कि अब ना सिर्फ राज्य की विपक्ष की जो पार्टी है वो इसके लावा केंद्र सरकार के निशाने पर आप लगातार आ गए हैं अब आपको लग नहीं रहा है कि आने वाले समय में मुश्किले और बढ़ जाएंगी आपके लिए नहीं कोई मुश्किले बढ़ने वाले नहीं है यहां कि पूरी महाराश्य की जनता जानती है जब से यह सरकार स्थापन हुई महाविका सागड़ी बढ़ी है तब से हमेशा अपक्ष पार्टी बिजेपी का हमेशा यही दावा रहा है कि यह सरकार कहिते गिरी इसकेस पे इन्होंने क्या प्रयास किया हुई मैं आपको रोक रही हूँ बीच में लेकि मेरा सवाल यह है कि अब यह जो मामला चल रहा है समय महाराश्य में उसमें आप भारतिय जन्ता पार्टी के क्या सनलिप्तता देख रहे हैं सर्थ प्रच्टे के वह जवाब दा रहा है और उप जिनों के बाद अब उच्चे ने आया ले और सब सिस्थ हमने आने वाली है शिचान सिंग्राजपूर्ट के अंदर आप उन्हें देखा है इसी दंते यही चाहिम भी आप सब हुए नजर आए तो कहीं आप यह तो नहीं कह देंगे कि सम्विधानिक संस्थाएं तो भारती जंता पार्टी के अंडर में आ गई है या प्रेशर में काम करती हैं अभी एक बात और क्लियर कर दीजिए यहाँ पर सीबी आई जांच पर वरोजा रख रहे हैं न आप इसके नायले पर हमारा पूरा विश्वात है सच्छाई सामने आने वाली है सर में सीबी आई जांच की बात कर रहे हैं उनको पता चलेगा कि उनकी गल्टिया क्या है और जो सरकार को टार्गेट करना चाहिए महाराश्य स सब्सक्राइब करें तो यह जांच पर नहीं होगा अब तैयार हो जाएगा क्योंकि अब मैंने दो सवाल उनसे कि मुझे दोनों सवालों का जवाब नहीं मिला है तो मैं बस यह कहना चाहती हूं कि अब पहले से बीजेपी को प्रिपैर रहना पड़ेगा यह सुनने के ही है यह वो हालात नहीं है जहां देश के प्रधान मंत्री को पूडल बोला जाता था कि दस जन्पत में जो बड़ी मम्मी बैठती थी उसने रिमोट कंट्रोल चलाना है और पूडल ने काम करना है जैसे अब एक माराश्वा में शायद पूडल बैठा है यह काम बिलकुल स से सामने कि मम्मी बोलेगी तो पूडल चलेंगे और यही काम हो रहा है लेकिन यह वो सरकार है जहां पे सी बी आए को जो नयायले के द्वारा दी गई संग्या थी कि सी बी आए को केज पैरिट बोला जाता था और उसके खिलाफ हमने भी और इनोंने भी मिलके प्रजेशन क गुशता हूँ कि वो संग्या दुबारा नहीं दी जाती क्यों नहीं दी जाती क्योंकि प्रोसीजर के इसाफ से स्वायद संस्ता काम कर रही है अब तो आप बताईए यह साहब कि आप पूडल बनना उद्दव साथ पूडल बनना कब छोड़ेंगे जो संग्या मनमोन को मिली वही संग्या आज देश जो है उद्दव ठाकरे को दे रहा है और वसूली भाई को निकालना पड़ा उद्दव साथ को वसूली भाई को नहीं रखना सकते थे क्योंकि कोट बोल चुके हैं मानने कोट तो अब आप जवाब यह दीजिए कि अगर एक वसूली भाई कितना जरता है तो आपने कितने वसूली भाई रखें हैं चलिए सर अब वह क्या जवाब देंगे बाद बत बत बस इतनी सी यह कि अब सीभी आई जाच करेगी और सीभी आई जाच करेगी तो परत दर परत काफी सत सामने आ जाएंगी कि हम तो यही उमीद कर रहे हैं कि CBI एकदम निश्पक्ष जाज़ करेगी और अब ये शिवसेन और NCP इनको देखना है कि किस तरीके से आने वाले समय के लिए पहले से ही बचाव कई अपनी मुद्रा में रहते हैं फिलाल आप दुनों ही मेमानों का शुक्रियादा करना शाओंगी तमाम चर्चा के लिए आप हमारे साथ जुड़े खबर नामा में तो आपको बता दे कि महाराश्चु के सियासत में समय हलचल मची होई अनिल देश्मुक के इस्तिफे के बाद से लगातार अब प्रतिक्रियाओं का दौर शुरू हो गया है इस स्पीच केंद्रिय मंत्री रवीश अंकर प्रसाद के तरफ से भी आज प्रैसवारता की गई जहां उन्होंने कहा कि इस मामले की पूरी तरीके से सही जांच हो हम ऐसा चाहते हैं आपको बता दे कि एक हाई लेवल मीटिंग के बाद अनिल देश मुख ने अपने पत से इस्तिफा दे दिया महराज चुके ग्रह मंत्री अनिल देश मुख के इस्तिफे के बाद से ही बीजेपी लगातार उद्धफ सरकार पर हमलावर है कि इंद्रे मंत्री और बीजेपी नेता रविश अंकर प्रसाद ने कहा कि अनिल देश मुख ने इस्तिफे का फैसला भी उद्धफ ठाकरे से नहीं बलकि शरत पवार से पूछ कर लिया है इस पूरे मामले में उद्धफ ठाकरे चुप क्यों है उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले की जांच मुंबई के पुलिस नहीं कर सकती थी इसलिए अब CBI इसकी जांच करेगी साथी उन्होंने जोर देकर पूछा कि उद्धफ ठाकरे में नैतिकता है कि नहीं क्योंकि अनल देश मुख ने इस्तिफ़े का आधार नैतिकता को बताया है सवाल तो अब उद्धफ ठाकरे पर भी उठेंगे महाराश्चु के गरह मंतरी ने अपने पत से इस्तिफ़ा दे दिया है ये एक एहम खबर है और महाराश्चु के सियासत से जुड़ी हुई और महाराश्चु के सियासत में हलचल मचाने वाली खबर है अनल देशमुक ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र लिखकर अपना इस्तिफा सौपा साथ ही उनसे मुलाकात भी की अनल देशमुक ने सिया मुद्धव के साथ ही शरत पवार से भी मुलाकात की है आपको बता दे कि परमवीर सिंग के आरूपों के बाद से लगातार अनल देशमुक घिरते हुए नजर आ रहे थे और सूबे की मुखे वेपक्षी पार्टी यानि की भारती जनता पार्टी इस मसले पर लगातार हमलावरती देशमुक पर और वो इस्तिफे की मांग कर रही थी और अन्तितय वही हुआ आज अनल देशमुक को अपने पत से इस्तिफा देना पड़ा मुंबई के पूर्व पुलिस कमिशनर परमवीर सिंग की याचिका पर बॉंबे हाई कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए देशमुक के खिलाब सीबी आई जांच के आदेश जारी कर दिये हैं अदालत ने पंदरा दिनों के अंदर रिपोर्ट भी मांगी है परमवीर ने बॉंबे हाई कोर्ट में एक रह मंत्री के खिलाब सीबी आई जांच किया चुका दायर की थी महराज चुकी सियासत में इस समय हलचल मची हुई है वहीं सीबी आई को भी पंदरा दिन में जांच रुपोर्ट साउपने कादेश दिया गया है और फिलाल वरिष्ट पत्रकार योगेश सोनी जो इस समय हमारे साथ लाइफ जुड़ गए हैं योगेश महराज चुकी सियासत में इस समय महाभारत मची हुई है पूरे देश की निगाहें ठीकी हुई है कि आखर चल क्या रहा है यहां पर इस पीच बड़ी बात यह है कि उद्दव ठाकरे अभी तक चुप हैं वो शुरू से लेकर अभी तक इस मसले पर चुपी साथ ह हुए हैं वज़े क्या मानी जाए तो निश्य तो निश्य तो गड़बड़ी चली रही थी जिसका ठामियाजा कहीं न कहीं उत्तव सरकार को बहुतना पड़ेगा और मसला यह है और इस देश का दुरभाग की यह है कि जब ऐसी घटना हैं हो जाती है जब ऐसी घटना को अ हैं अगर यही चीजों को समय समय पर रिफॉर्म किया जाए और इन चीजों को समझाया जाए समझा जाए इसमें थोड़ा सा इसका विकास किया जा तो निश्य तोर पे ऐसी घटना होने से पस सकती हैं यह आपको बताओं पर भी यह कोई बॉम्बे का मामला नहीं पहले भी से च्छे साथ राज्यों में इसी कटा है बड़े सतर पे हो चुकि यह लेकिन धाक के तीन पात पर क्योंकि जिसके हाथ में तंत्र होता है वो उसका मालिक होता है और उसके बाद ही चीजे होती हैं उत्तर परिवेश में देखिए बीती सरकारों पर इतने बड़े आरोप कि उसके बावजूद कुछ नहीं हुआ लालू परसाद यादव पर चारा घोटाला जो एक एक नैशनल इस्तर का जो घोटाला था वो लगा था उसके बावजूद थोड़ी सी सजा काटने के बावजूद भी वह राजनीती में पूर्ण रूप से सक्री है लोग उनकी पार् पारिधास की चार्षान मस्तानी तो तब ही बन चुकी थी जब उत्व सरकार ने दवनों दलों के साथ सरकारे बना ली तี่ तो मस्ला कहीं नहीं यह जा dear कि क्या थिछ अपने अपनी सरकार ने ख़ला करा लिया था तो उसके बावजूद ऐसा होना अब इसको कुछ लोग दो एंगल से ले एक कि यहां पर ऐसा कुछ हुआ है दूसरा यह कि यहां पर बीजेपी पर आज दीतिकारों पर उन्होंने कुछ ऐसा कहके परंवीर से काम करा है लेकिन कि अगर आज यह कारवाई बैठ रही है और इन चीजों को समझे तो कहीं नहीं निश्चित तोर पर यह सब चीजे लोग संतर के लिए बहुत बड़ा खत्रा है यानि आने वाले समय में महाराश्यों सरकार के मुश्किले तो निश्चित तोर पर बढ़ेंगी इतना सब कुछ हम देख रहे हैं और एक यहां पर सवाल ये भी है कि अगर वाकई में भारती जुनता पार्टी की कोई मिली भगत होती तो बॉम्बे हाई कोट की तरफ से इस तरह का फैसला दिया जाना और अब सीबी आई जांच बैठेगी तो ऐसा नहीं है कि सीबी आई निश्पक्ष ज होता है अगर यह जो आपने बात बताई है निश्चित तोर पर यह गैर राजजी बात और इसको हम तकनी की रूप से समझे तो लोग अपने मन से आरोप लगाते हैं कि यह जो बाकी दलों के साथ सरकारे जुड़ी है वह ऐसा आरोप लगा नहीं कि यह बीजेपी की की इस तरीकी की कारे शहली से कही ना कहीं बहुत लोगों को ठेच होती है और यह लगता है कि यह बाइका जो दंदा है क्या लग रहा है सरकार के और भी नुमाईंदे स्केस में फस सकते हैं क्या आने वाले समय में कोई और भी बड़े नाम हम इस पूरे मसले में सामने आ सकते हैं क्योंकि भारती जंता पार्टी यह भी कह रही है कि यह सौ करोड किस किसमें बटने वाला था यह बड़ा सवाल है पल्लवी मैं एक बात की जानकारी आपको दे दू कि कोई भी जो इतने बड़े इस तर पर गोटाले होते हैं यह रिश्वत बाजी यह रिश्वत वाकांड होते हैं यह कोई एक व्यक्ति का काम नहीं होता यह इसमें पूरी श्रंकला होती है और मुख्या के जो राज्जे क मुख्या जिसके हाथ में गाड़ी होती है जो ट्राइवर होता है उसके बिना यह हस्त शेप के या उसकी बिना जानकारी के यह असंबब है तो मैं ऐसा नहीं मानता हाँ आपने इक बात कहीं कि इसमें निश्वत तोर पे आगे कुछ लोग नप सकते हैं सरकार के जो मुख् श्रंकला पूरी जो चेन है वो कहीं न कहीं इसमें शामिल पाई जाएगी देखिया आपके घर के पाथ छोटे मोटे इस तर पे भी इर्दगिर तो ही छोटा है गलत काम हो रहा हो तो पुलिस के मुख़र पुलिस को इंफॉमेशन देते हैं पुलिस वहाँ पर एक्शन और प्लान अफ्रा कर देती है तो इतना बड़ा जब मसेला होता है और जो इतनी बड़ी चीजे होती है तो निश्चित तोर पे यहाँ पर सबकी मिली बगत होती है बिलकुल बहुत बहुत शुक्रियां योगिश जी आप हमारे साथ जुड़े इस मसले पर चर्चा करने के लि खबर नामा खबर से असरता पागनाल सला मश्वरा करके COVID-19 दे फैला उते काबू पोर्ली कोवा एप विक्सित कीता सी जसनाल ओनलाइन रजिस्ट्रेशन हस्पताला आते लेबा ते होर पलाई दी चाणकारी नो विक्सित कीता गया तेस्ट करान दे वी ओदे विच तुसी रिजिस्टर करांके भी जा सकते सी ते होन तीका करन दी महीं दे विच वी पंजाब सरकार ने हे बहुत अच्छा प्राला किता है कोवा एपदे थू तुसी आपने आपनो पहला सेल्फ रिजिस्ट्र करके अपनी सर्जिन साई चू कोवा प्लेटफोर्म नू अरोगया से तु आइसी एम आर आइटी अदार्त एकत्रित होड़ स्पोर्ट विचलेशन प्रनाली याथे कोवी नाइटीन क्वारंटीन अलर्ट सिस्टम ना जोड़ा गया है जदो कोई भी COVID-19 दा टेस्ट करवा लेंदा है ता इस दी रिपोर्ट आपने आप उसनों SMS द्वारा सांची कीती चांधी है क्योंकि समय समय ते कोवा प्लेटफोर्म आईसी एमार नाल लिंक होंदा है ते एस एप दे रही कोई भी आपने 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 क्रोणना टीका करन ले ही रजिस्टर भी कर सकता है राश्ट्र धर्म रात आठ बजे से ए एन बी नियोस पर कम ब्रेक और जादा खबरों के साथ देखिए ए एन बी नियोस एन चैनल खंबर पर क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं आपकी सिहत नहीं बनती भूख कम लगती है वजन नहीं बढ़ता दरसल में बात खाना पीना खाना नहीं है में बात है खाया पिया पूरी तरह से शरीर पर लगना और अगर खाया पिया पूरी तरह से शरीर पर लगेगा नहीं तो आपकी सेहत बनेगी कैसे लोग सोचते हैं कि मैं जादा बढ़िया खाऊंगा काजू खाऊंगा, बदाम खाऊंगा, किसमिस मेवे खाऊंगा या मास मचली खाऊंगा तो मेरी जादा बड़िया सेहत बनेगी क्योंकि सभी ने अपने बड़े बजूर्गों से एक बात सुन रखी है कि घी दूद खाओ, सेहत तो अपने आप ही बन जाएगी मैं कहता हूँ घी, दूद, काजू, बदाम तो आप खा लोगे पर क्या उस घी दूद को पचाने की शमता आपके अंदर है वरना इधर से खाया और उधर से निकल गया तो क्या फाइदा फिर चाहे आप जिम जाएं, कसरत करें, घी दूद खाएं, कुछ भी करें आपके उपर इसका असर नहीं होगा जैसे आप अपने घर के पानी की टंकी में जितना मरजी पानी भरे जाएं अगर नीचे से नल खुला रह गया तो सब कुछ उसी में बह जाएगा ठीक इसी परकार आप चाहे कितना भी अच्छा खापी लें अगर आपका पाचन तंतर अगर आपका लिवर सिस्टम ठीक नहीं है तो आपके उपर कुछ भी नहीं लगेगा इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आईरविदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंतर को दुरुस्त करने का काम करती है जो कि आपके लिवर सिस्टम को मजबूत बनाने का काम करती है ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड आपके शरीर पर लगे आपकी भूख बड़े खाया पिया सही से लगे नया खून बने हड़ियों में जान आए वजन बड़े ताकत बड़े चेहरे पर नूर आए और आप मुटे तगडे खूब सूरत परसनेल्टी के मालिक बन जाए ये दवा सबसे पहले आपके हाजमे को दुरुस्त करने का काम करती है ताकि आपका लिवर सिस्टम ठीक होना शुरू हो आपकी भूख बढ़ जाए आपको भोजन रुची कर लगे आपका खाना खाने को दिल करे और फिर आप जो भी खाना खाए वही आपको पूरी तरह से पचे उसी से शरीर में नया खून बने उसी से शरीर में नई ताकत आए और कल तक जो भोजन आपको नहीं लगता था, वो ही भोजन आपके उपर असर करना शुरू करते। जब आपका पाचन तंतर मजबूत होगा, आपका लीवर सिस्टम ठीक से काम करेगा, तो आप जो भी खाऊंगे, वो ही आपके उपर लगेगा। सही माइने में आपका पाचन तंतर आपकी वो मशीन है जो आपकी रोटी में से, आपके भोजन में से ताकत निकालने का काम करती है। ताकि अब जो भी खाएं, उसका पूरे का पूरा निचोड आपके शरीर को लगे। आपके अंदर एनरजी बने, ताकत बड़े, नया खून बने, शरीर हश्ट, पुष्ट, बलिस्ट और बोडी मजबूत बने। ये दवा पूरी तरह से आयरुवेदिक होती है। इसलिए इसका शरीर पर कोई भी साइड एफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुश पर भाव नहीं होता। लड़के, लड़कियां, दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और पहले 15 दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा। सिर्फ 650 रपे की पूरे एक महीने की दवा होती है। और आप इसे घर बैठे 011-45454545 पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं। मैंने बहुत से लोगों को सिर्फ कमजोर सेहत होने की वज़ा से शर्मिंदगी का सामना करते हुए देखा है। चार दोस्तों में खड़े होते हैं तो फीके पड़ जाते हैं। कपड़े जचते नहीं, कोई लड़की पसंद नहीं करती, शादी व्या यारों दोस्तों के सामने शर्मिंदगी महसूस होती है। कोई इंटर्व्यू वगरा देने जाए, तो पहले ही अंदर से जचक महसूस होती है, कि कहीं सामने वाला मुझे देखकर ही रिजेक्ट ना कर दे। और इसी परकार, लड़कियां अगर जादा दुबली पतली हों, तो वो आकरशक नहीं लगती। भरा हुआ बदन ना हो, तो कपड़े पूरे नहीं जचते। और कई बार तो जादा दुबली पतली लड़की हो, तो लोग उससे शादी करने को भी कतराते हैं, कि कहीं कल को ऐसा ना हो, कि इसका असर हमारी आने वाली उलादों पर पड़े। इन सब के पीछे बस एक ही कारण है, कि जो आपके भोजन में से ताकत निकालने वाली मशीन है, वो ठीक से काम नहीं कर रही है। बस इसी उधारन को आप अपने शरीर पर समय लें, कि अगर आपका पाचन तंत्र ठीक है, अगर आपका लीवर सिस्टम ठीक है, तो आप उसमें जो भी डालोगे, वो उसी का पूरा निचोड निकाल देगा। जब आपकी मशीन दुरुस्त होगी, तो आप उसमें जो भी डालोगे, वो उसी से ताकत को खीच लेगी। आपकी बॉडी के सारे सिस्टम, रस, रक्त, मास, मेध, अस्थी, मज्जा, शुक्र, पूरी बॉडी ठीक से काम करने लग जाएगी। इसलिए हमने ये दवा बनाई है कि सबसे पहले उस मशीन को ही ठीक कर दिया जाए, ताकि आपकी बॉडी जो पनपन ही पा रही है, वो पनपने लग जाए। सिर्फ दिन में दो बार, सुबा नाश्टे के बाद और शाम को खाना खाने से पहले आप इसे दूद या पानी के साथ ले सकते हैं। शरीर में उर्जा सी, ताकत सी, शक्ती सी भरी रहती हैं। चेहरे पे नूर, लालीमा, चमक सी आ रही है। परसनेलिटी इंक्रीज हो रही है। और सबसे बड़ी बात पूरी तरह से आयरुवेदिक होने की वज़ा से इसका शरीर पर कोई भी नुकसान नहीं होता। कई बार लोग जिम जाते हैं, कसरत करते हैं कि किसी तरीके से मेरी बाड़ी बन जाए। वो जिम में हजार, दो हजार पे महीने की मेंबर्शिप भी ले आते हैं। फिर दो दिन कसरत करते हैं और ठक जाते हैं। कि मेरी तो हड़ियां दर्द करने लगी, उनसे कसरत हो ही नहीं पाती और जिम के पैसे भी बेकार चले जाते हैं। बहुत बार मैंने देखा है कि लोग प्रोटीन के डबे खाते हैं या कुछ बजारू दवाईयां खाते हैं या कैपसुल, गोलियां, इंजेक्शन लगवाते हैं कि किसी तरह से हमारी सेहत बन जाए। पर वो ये नहीं जानते कि उनसे कुछ भी नहीं होने वाला है। क्योंकि जब तक आपके अंदर की गरबड को ठीक नहीं किया जाएगा, तब तक आपकी सेहत बन ही नहीं सकती। और आज कल तो बजार में कुछ इस तरह की दवाईयां आ रही हैं जो उल्टा फाइदे की जगा नुकसान पहुँचा देती। मैं कहता हूँ प्रोटीन के डबे पीने हैं, पीओ, लेकिन उस प्रोटीन को पचाने की ताकत भी तो तुमारे अंदर होनी चाहिए, वरना उपर से प्रोटीन खाया और नीचे से निकल गया, तो क्या फाइदा। लोग कहते हैं मीट खाने से, मुर्गा खाने से, मचली खाने से ताकत बनती है, जब आपसे डाल रोटी तो पच नहीं रही है, मीट मुर्गे कहां से पचा लोगे। जैसे कोई पौधा पन अपना रहा हो, तो हम उसकी जड को खाद पानी देते हैं, ना कि पत्तों को। ठीक इसी तरह से, अगर कोई इनसान पन अपना रहा हो, तो उसकी जड उसके पाचन तंतर को, उसके लीवर सिस्टम को ठीक करना होगा, ना कि सिर्फ ताकत की चीज़े खाने से कुछ होने वाला है, जब तक समस्या के असली कारण को समझ कर, उसकी जड परवार नहीं किया जाएगा, तब तक उपर उपर से इलाज करने से कुछ भी नहीं होगा, फिर चाहे आप प्रोटीन के डबे खाओ, जिम जाओ, कसरत करो, मास, मचली, घी, दूद, बदा जो मरजी करो, उससे कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि जब तक असली जड को नहीं काटोगे, तब तक समधान नहीं होगा, और अगर इसी पाचन तंतर को, इसी लिवर सिस्टम को ठीक कर दिया जाए, तो आप जो भी खाओगे, उसी का पूरे का पूरा निचोड आपके शरी 15 दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस होना शुरू हो जाएगा, आपकी भूख अच्छी हो जाएगी, अगर आप दो रोटी खाते हैं, तो चार खाएगे, हाजमा दुरुस्त हो जाएगा, खाना पूरी तरह से हजम होगा, पेट पूरी तरह से साफ होगा, यानि कि आपकी पूरी की पूरी मशीनिरी ठीक होना शुरू हो जाएगी, शरीर में नया खून बनेगा, नई ताकत आएगी, हड्डियों में जान आएगी, पिछके हुए गाल भर जाएगे, वजन बढ़ेगा, और आप मोटे, तगडे, खूब सूरत परसनेल्टी के मालिक बन जा करते हैं, कसरत करते हैं, फिर भी उनके मसल नहीं बनते, वो अगर इसका इस्तेमाल करेंगे, तो उनको और भी जल्दी इसका असर आएगा, क्योंकि जब पाचंत अंतर ठीक होगा, जब लिवर सिस्टम ठीक होगा, तो भोजन तो शरीर को लगेगा ही, कसरत भी लगेगी, जिस्म हमेशा उर्जा से भरा रहेगा, 100% शुद्ध आयरवेदिक जड़ी बुटियों से इस दवा का निर्मान किया जाता है, इसलिए इसका कोई भी साइड एफेक्ट नहीं होता, सेहत एक ऐसा खजाना है, जिसके सामने दुनिया के सारे खजाने फिके हैं, और अगर आकरशक व्यक्तित्व नहीं होता, वो चाहे कितना भी शक्तिशाली, दरडव स्वस्त हो, लोग तो उसे कमजोर ही समझते हैं, बहुत से लोगों के नैन, नक्ष, रंग, रूप, बहुत सुन्दर होने के बावजूद भी, सिर्फ दुबले पतले होने की वज़ा से, लोग जब तक आपका भरा हुआ बदन नहीं है, गाल अगर पिछके हुए हैं, चेहरे पर नूर और रौनक नहीं है, तब तक ना तो आपको कपड़े जचेंगे, और ना ही आपकी परसनेल्टी सही नजराएगी, और यही अगर भरा हुआ बदन हो, चेहरे पर नूर, लालीमा, रौनक हो, तो आप कुछ भी पहन लो, वही आपके उपर जचेगा, उसी से परसनेल्टी को चार चांद लग जाएगे, मैं कहता हूँ, दुनिया का कोई भी व्यक्ति, अगर सेहत बनाना चाहता हो, तो उसमें कोई मुश्किल बात ही नहीं है, बस उसका पाचन तंतर ठीक ह होना चाहिए, और अगर उसका पाचन तंतर ठीक हो गया, तो उसकी सेहत बननी ही बननी है, उसे कोई रोक नहीं सकता, कई बार आपने देखा होगा, एक ही माबाप के चार बच्चे हैं, उनमें से एक दुबला पतला है, और बाकी तीनो स्वस्त हैं, खाना तो वो सभी एक ह पीर सोई से खा रहे हैं, फिर ऐसा क्यों, इसका मतलब गरबड कहा है, गरबड बाहर है, या गरबड अंदर है, और अगर इसी अंदर की गरबड को ठीक कर दिया जाए, तो आपकी सेहत अपने आप निखरने लग जाएगी, इट मीन्स अगर पेट खराब है, अगर हाजमा खराब है, अगर पाचन तंतर में गरबड है, तो आपकी सेहत कभी ने बन सकती, कई बार तो लोगों के पाचन तंतर में इतनी जादा गरबड होती हैं, कि वो जो भी खाते हैं, वो ही अद पचा रह जाता है, कुछ लोगों को तो मैंने देखा, अगर वो दूद भी पीते हैं तो दस था जाता है दूद पिया दस था गया खाना खाया तुरंट दस था गया उनका शरीर हजम ही नहीं कर पा रहा वो जो भी खा रहे हैं वो ही निकले जा रहा है तो हमने जो आयूरवेदिक दवा बनाई है आप अगर इसे दिन में दो बार सुबा शाम दूद से ले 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 तो पहले पांच साथ दस दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा पहले पांच साथ दस दिनों में ही आपको लगेगा कि मेरी भूक पहले से बहुत अच्छी होगी मेरा हाजमा पहले से बहुत बढ़िया हो गया मैं जो भी खाता हूँ फटा फट पच जाता है दोबारा फिर से खाने को दिल करता है और आप अगर थोड़ी सी भी कसरत करेंगे तो वही आपके उपर रंगत लाना शुरू कर द रुस्त शरीर एक दम से फिट और पहले पंदरा दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा और आप मोटे तगडे खूब सूरत परसनेलिटी के मालिक बन जाएंगे सो परसन्ट शुद आईरवेदिक जड़ी बूटियों से इस दवा का निर्मान होता है इसका शरीर पर कोई भी साइड फेक्ट कोई भी नुकसान या दुश पर भाव नहीं होता लड़के लड़कियां दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं ये दवा हम सीधे डाक या कोरियर दवरा आपको भीजते हैं ताकि डिस्टीबूटर, होलसेलर और रिटेलर का कमिशन बचे और आपको दवा सस्ते में मिल सके शिर्फ छेसो पचास रुपे की पूरे एक महीने की दवा होती है इसके इलावा कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लिया जाता और आप इसे घर ब पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं